हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल mission 2 पे। तो दोस्तों आज ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी क्लास 9th में हैं और 2023 में 2023 में अपना बोर्ड एग्जाम को देंगे, उन सभी लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मेरे डियर स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास 9th में हैं तो ये वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आप सभी का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल मिलने वाली है बच्चों। तो एक भी स्किप ना कीजिएगा। इस वीडियो में हमने बच्चों सामाजिक विज्ञान का 40 ऐसा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कराने जा रहे हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से मिलने वाले बच्चों, ठीक है। तो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को बच्चों। अभी हमने सेट 1 करा रहे हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम सेट 1 करा रहे हैं, उसके बाद हम सेट 2 भी जल्द ही ले आएंगे बच्चों। तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। सेट 1 में 40 क्वेश्चन, सेट 2 में 40 क्वेश्चन, टोटल जो क्वेश्चन हो जाएगा 80। 80 क्वेश्चन में बच्चों आप लोग का 70 से 80% क्वेश्चन यहाँ से मिलने वाले हैं बच्चों, ठीक है। तो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को। तो चलिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है बच्चों, उसको हम लोग सबसे पहले देखते हैं। तो देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, जर्मन संसद को क्या कहा जाता है। तो हर देश में बच्चों एक संसद होता है और संसद का कहीं अलग नाम होता है, कहीं अलग नाम होता है। जैसे अमेरिका का संसद का नाम कांग्रेस है बच्चों, उसी तरीके से जर्मन संसद का क्या नाम था वो चीज़ पूछ रहा है। तो बच्चों याद रखना, जर्मन संसद को क्या कहा जाता है, तो राइखस्टाग कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग 2 नंबर क्वेश्चन में, कई खेतों को मिलाकर की जाने वाली सामूहिक खेती को क्या कहते हैं। तो बहुत सारे खेतों को मिलाकर हम जब खेती करेंगे बच्चों, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो कम्यून कहते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। बहुत सारे खेत को मिलाकर के एक साथ हम खेती करते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, कम्यून। इसके बाद देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में, फ्रांस की क्रांति कब हुई। तो फ्रांस की क्रांति कब हुई थी बच्चों, आप लोग को याद भी होगा, है ना, 14 जुलाई 1789 को, ठीक है। आप लोग बुक पढ़े होंगे तो उम्मीद है कि आप लोग इसके बारे में जानते होंगे। और बच्चों अगर आप पूरा चैप्टर वाइज अगर देखना चाहते हैं, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, या फिर आप हमारे चैनल को विजिट करके वहां से आप देख सकते हैं। पूरा chapter wise social science, science math को करवा दिया गया, वहां से आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो वहां भी हमने ये सब क्वेश्चन को, बहुत सारे क्वेश्चन आप यहां से मैच करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम लोग लुई सोलहवां किस वंश का था। तो बच्चों याद रखिएगा बुर्बो वंश का लुई सोलहवां था, ठीक है। किस वंश का था, बुर्बो वंश का था लुई सोलहवां। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, लुई को टिक करके आ जाते हैं ना, तो ये गलत है। चलो आगे बात, आगे आते हैं हम लोग। एडोल्फ हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑस्ट्रिया, जर्मनी, रूस या फ्रांस। तो बच्चों याद रखिएगा एडोल्फ हिटलर का जन्म ऑस्ट्रिया में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, नाजी पार्टी का स्थापना कब हुई थी?
1918, 1921, 1922, 1950। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1921, है ना। इसके बाद देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, क्या लिखा हुआ है, एक मील लंबी रेल की पटरी को के लिए कितने स्लीपरों की आवश्यकता होती होती है, है ना, कितनी पड़ती है। तो एक मील लंबी रेल की पटरी को तैयार करने के लिए कितने स्लीपर की आवश्यकता पड़ती है बच्चों? तो याद रखना 1760 से 2000, यानी ऑप्शन नंबर थ्री है ना, थ्री हो गया यहाँ पे, ठीक है, मिसप्रिंट है, तो थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। 1760 से 2000 तक स्लीपर एक मील रेल पटरी को तैयार करने में लगता है। आगे देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, मध्य अमेरिका में झूम की खेती को क्या कहा जाता है बच्चों? तो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ लादिन, चेना, मिल्पा, पेंदा। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री मिल्पा, है ना। मध्य अमेरिका में झूम की खेती को क्या बोला जाता है? मिल्पा। आगे देखते हैं हम लोग, वाइमर गणराज्य की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पे लिखा है ऑप्शन बच्चों यहाँ पे, तो एक सितंबर 1918, 9 नवंबर 1918, 20 अगस्त 1918, 30 अक्टूबर 1918। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, 9 नवंबर 1918, है ना। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग, सबसे अच्छे जंगल को क्या कहा गया है बच्चों? तो आरक्षित, सुरक्षित, ग्रामीण, अवर्गीकृत। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा आरक्षित, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सुरक्षित, तो इतना याद रखना कि सबसे अच्छे जंगल को आरक्षित बोला जाता है ना, आरक्षित वन। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो बहुत बच्चे बच्चे को ये सवाल पता होगा, ठीक है। भारत का कौन सा स्थान है विश्व में अगर हम लोग देखें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो ये सातवां स्थान पे, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, भारत में मानसून का आगमन निम्नलिखित में से लगभग कब होता है? तो बच्चों याद रखिएगा जून के प्रारंभ में आप लोग का भारत में जो मानसून का आगमन होता है जून के प्रारंभ में होता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित नदियों में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ बच्चों, महानदी, कृष्णा नदी, तुंगभद्रा नदी या फिर ताप्ती नदी। बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर ताप्ती नदी, ठीक है। गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिम तटीय पट्टी कौन सा है? तो याद रखिएगा गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिम तटीय पट्टी है वो कोंकण है, ठीक है। चैप्टर में सब सारे क्वेश्चन को हम लगभग करवा दिए हैं, ठीक है। अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम लोग विश्व में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो ऑप्शन है बच्चों चेरापूंजी, कोहिमा, मान, मासिनराम, सिलचर। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री मासिनराम। बहुत सारे ऑप्शन में कभी-कभी मेघालय लिख देता है तो आपका मेघालय भी सही उत्तर होगा, क्योंकि मेघालय में ही स्थित है क्या है मासिनराम, याद रखना है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग जनगणना कितने वर्षों पर की जाती है? तो बताइए जनगणना कब कितने वर्षों में किया जाता है? तो आप लोगों को पता है तो दस वर्षों में है ना, जिस तरीके से दो हज़ार एक, दो हज़ार ग्यारह इस तरीके से हुआ है ना, तो दस दस साल पर जनगणना किया जाता है, ठीक है, पता होना चाहिए। दो नदियों के बीच के भाग को क्या कहा जाता है? चैप्टर में करवा दिए बच्चों, ठीक है। दो नदियों के बीच वाले भाग को बोला जाता है दो वाब, है ना, दो वाब बोला जाता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। भारत में सबसे कम जन घनत्व वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, तो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक। तो सबसे जनघनत्व कम जनघनत्व वाले राज्य जो है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी बच्चों? तो यहाँ पे महेंद्रगिरी, दोदो बेटा, गुरु शिखर, अमरकंटक। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है जो वो डोडो बेटा है ना, यहाँ पे दो दो बेटा लिख दिया है, डोडो बेटा होना चाहिए। चलिए बाकी तो आंसर यही है। भारत में किस नदी की अपवाह द्रोणी सबसे बड़ी है? तो यहाँ पे ऑप्शन है गंगा, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगा, है ना। भारत में की सबसे बड़ी अपवाह द्रोणी कौन सी है? तो गंगा नदी है ना। चलो इसके बाद देखते हैं हम लोग संसद के कितने सदन होते हैं। तो पता होना चाहिए बच्चों संसद के कितने सदन, दो सदन है ना, दो सदन। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, उच्च सदन और निम्न सदन। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग भारतीय संविधान को लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे। जिस समय बच्चे भारतीय संविधान लिखा जा रहा था उस समय उस समय सदस्य कितने थे बच्चों? तो दो सौ निन्यानवे थे। कितने था? दो सौ निन्यानवे। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग भारत सरकार ने दूसरी पिछड़ी जाति आयोग कब गठित किया गया? तो यहाँ ऑप्शन दिया बच्चों उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ अठहत्तर। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनासी, है ना। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए? तो भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को मौलिक अधिकार जो दिए गए बच्चों वो छः है। वो कितने हैं? छः है, ठीक है। पहले सात था जिसमें से एक मौलिक अधिकार को हटा दिया गया, उस मौलिक अधिकार का नाम है संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया तो अभी बचे हैं छः। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितने सीटें आरक्षित है बच्चों? ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन दिया सेवेंटी नाइन, ट्वेंटी फाइव, फोर्टी वन या फोर्टी। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी वन, है ना। लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितने सीटें हैं? तो इकतालीस। इसके बाद देखते हैं हम लोग भारतीय संसद के अंग नहीं हैं। तो देखिए ऑप्शन दिया राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा, सुप्रीम कोर्ट। तो बच्चों याद रखना है सुप्रीम कोर्ट जो है भारतीय संसद का अंग नहीं है, ठीक है। भारतीय संसद के जो अंग है राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा, ठीक है। क्वेश्चन पलट सकता है, क्या बोलेगा, भारतीय संसद के कितने अंग है? तो बच्चों आप लोगों को कहना है तीन अंग है, और कौन कौन से? पहला राष्ट्रपति, दूसरा राज्यसभा, तीसरा लोकसभा, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार का कार्य नहीं है, ठीक है। तो कौन सा कार्य नहीं? सम्मान जारी करना, घटनास्थल पर अपनी जांच टीम भेजना, किसी सरकारी दस्तावेज की जांच करना, आरोपी को सजा देना। तो बच्चों ये जो मानवाधिकार जो कार्य नहीं है वो आरोपी को सजा देना, आरोपी कोई भी आरोपी को सजा नहीं दे सकता, ये राष्ट्रीय मानवाधिकार का कार्य नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम लोग पालमपुर की मुख्य सिंचाई का स्रोत क्या है। देखिए सब मैंने चैप्टर में करा दिया है, ठीक है। चैप्टर भी ज़रूर देखें, ठीक है। चैप्टर को देखिए ज़्यादा ज़्यादा टाइम का नहीं है, पंद्रह पंद्रह मिनट का वीडियो है। आप अगर देखना चाहते हैं तो फटाफट पूरा पंद्रह पंद्रह मिनट का करके आप पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं और एग्जाम में एकदम बढ़िया का बढ़िया नंबर ला सकते हो, टॉप में भी गिनती आ सकते हो बच्चों अगर आप बढ़िया से पढ़ते हैं तो, है ना। चलो पालमपुर का मुख्य सिंचाई का स्रोत क्या है? तो आप लोग को पता होना चाहिए नलकूप, है ना।
पालमपुर में जो सिंचाई करते थे, ठीक है, फसलों में पानी पटाते थे, तो किससे? नलकूप से। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग राशन कार्ड कितने प्रकार के होते हैं बच्चों, याद रखना है तीन प्रकार के। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के होते हैं राशन कार्ड, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम लोग मानव संसाधन किसे कहते हैं, तो मानव संसाधन बच्चों जनसंख्या, व्यक्ति, समूह, परिवार। तो मानव संसाधन जो बोला जाता है जनसंख्या को, है ना, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं भारतीय संविधान इनमें से कौन सा अधिकार देता है? काम का अधिकार, पर्याप्त जीविका का अधिकार, अपनी संस्कृति का रक्षक अधिकार, निजता का अधिकार। तो बच्चों इसमें चारों ऑप्शन सही है, चारों ऑप्शन, ठीक है, ये भी, ये भी, ये भी, सारा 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 अधिकार देता है, ठीक है। इसमें से एक होना चाहिए, इनमें से सभी, जिसमें से ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं, फिर भी ये चारों अधिकार आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद देखते हैं हम लोग, यदि आपको भारत का राष्ट्रपति चुना जाए तो आप निम्न में से कौन सा फैसला खुद कर सकते हैं? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए बच्चों। अपनी संसद के द्वारा के व्यक्ति को प्रधानमंत्री चुन सकते हैं, लोकसभा में बहुमत वाले प्रधानमंत्री को उसके पद से हटा सकते हैं, दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक को पुनर्विचन के लिए पुनर्विचार के लिए कह सकते हैं। तो बच्चों इसका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चौथा क्या एक बार पढ़ लो, मंत्रिपरिषद में अपनी संसद के नेताओं का चयन कर सकते हैं ना, ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, भुखमरी का आश्रय का ना होना किसको दर्शाता है? ठीक है, भुखमरी और आस आश्रय, ठीक है, तो नहीं होना किसको दर्शाता है? तो निर्धनता, जो गरीब है उसमें भुखमरी भी होगा और रहने का जगह भी नहीं होगा, है ना। इसके बाद देखते हैं हम लोग औजार, मशीन, भवन आदि क्या को क्या कहते हैं? तो औजार जो है, मशीन है, भवन है, ये सब क्या है, एक तरह से फिक्स है, है ना, फिक्स है। तो ये क्या है, अस्थाई है, तो ये क्या हो जाएगा, अस्थाई पूंजी। ये सब क्या है, अस्थाई पूंजी, फिक्स कैपिटल। ये बाद में भी अगर बेचेंगे बच्चों ये सब चीज़ों को तो हमारे हमको पैसा देगा, ठीक है। ये सब अस्थाई पूंजी है, एक साल के से ज़्यादा चलता है ये सब, है ना। जो एक साल से कम चलता है उसको कार्यशील पूंजी कहते हैं, अस्थाई पूंजी कहते हैं। लेकिन अस्थाई पूंजी किसको बोलते हैं बच्चों, जो एक साल से अधिक जो चलता है ना। इसके बाद देखते हैं भूमि मापने वाले की मानक इकाई को क्या कहते हैं, तो गज कहते हैं। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा बच्चों, भूमि मापने की मानक इकाई गज कहते हैं ना, एक गज दो गज इस तरीके से। भारतवर्ष में 2011 और 12 में निर्धनता रेखा के नीचे के निर्धन का अनुपात कितना था, तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 21.9%, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह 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 और बारह में, है ना। इसके बाद देखते हैं भूमि के पश्चात उत्पादन का दूसरा आवश्यक कारक क्या है, तो भूमि तो सबसे पहला उत्पादन का पहला कारक भूमि है, लेकिन भूमि के बाद बोल रहा है दूसरा उत्पादन का कारक क्या है, तो श्रम है बच्चों। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। स्वतंत्रता के बाद किस क्षेत्र में आत्मनिर्भर का होना भारत का लक्ष्य रहा है, तो स्वतंत्रता के बाद जो आत्मनिर्भर का होना भारत का जो लक्ष्य रहा है वो क्या है, खाद्यान्न, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग क्या लिखा हुआ, उच्च न्यायालय का सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सरकार को जारी किया गया एक औपचारिक लिखित आदेश क्या है, तो ज्ञापन है, रिट है, किट है या एमनेस्टी है। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा ज्ञापन, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग लास्ट सवाल इसका, मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के आठ अन्य नेताओं ने पहली बार भारत का एक संविधान लिखा था, वो कब लिखा था बच्चों? तो जो संविधान था, ठीक है, उससे पहले भी एक संविधान लिखा गया था, वो कब लिखा गया था? तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ तीस। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो ये था बच्चों आप लोग का पूरा का पूरा चालीस क्वेश्चन, ठीक है, ये सब सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है आप लोग के एग्जाम के लिए बच्चों। तो उम्मीद है कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गए बच्चों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिए, ठीक है। इससे क्या होता है बच्चों, हम हम सभी लोग को मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, कि हमने जो भी बना रखा है वीडियो को, हमने जो भी पढ़ा रहा हूँ वो आप लोग के लिए हेल्पफुल है, ठीक है। तो कमेंट ज़रूर कीजिए, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बच्चों, ठीक है, धन्यवाद।